हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चानल साइंस एंड साइकोलजी और दिस चाप्टर फॉर ऑफ क्लास 11 बायोलजी और दिस आनिमल किंग्डम और आज हमारा टॉपिक होगा टीनो फोरा इसके पहले के सभी टॉपिक्स को हम प्रीवेस टू पार्ट्स में कवर कर चुके हैं अग तो हम शुरू करते हैं फाइलम टीनो फोरा फाइलम टीनो फोरा की अगर हम बात करें तो आप सबसे पहले इस डाइग्राम को देखिए ये डाइग्राम एक और्गिनिस्म का है और इस और्गिनिस्म का नाम है प्लूरो ब्राकिया ये जो फाइलम टीनो फोरा के अंदर और आते हैं इनको हम commonly sea walnuts भी बोलते हैं और com jellies भी बोलते हैं sea walnut बोलने का reason आप देख सकते हैं क्योंकि इनकी shape कुछ अखरोट की जैसी होती है और com jellies भी इसको हम बोलते हैं और ये marine organism होते हैं और इनकी जो symmetry होती है, it is radially symmetrical and diploblastic और इनका जो level of organization होता है, it is tissue level of organization. अगर आपको इनका meaning नहीं पता है, तो आप प्लीज मेरी इन से पहली की वीडियो ज़रूर देखिए, उसमें हम basis of classification में हमने सारे terms को बहुत अच्छे से पढ़ाता है। फिर इसकी जो body होती है, इसकी जो body होती है, और आप इस पे external rose देख सकते हैं और ये जो external rose होती है, ये देखे, इस्चे, ये are some kind of rose आण इसमें 8 external rose होती हैं और वो 8 external rose जो होती हैं उसमें ciliated calm plates present होती हैं, ciliated com plates का मतलब है कि जो com plates होती है वो उसमें cilia present होती है आप यहाँ पर यह hair like structure देख रहे हैं यह cilia है और जहां पी जिस भी organism में cilia present होगा इसका simple सा मतलब होगा कि वो उसको locomotion में हिलने डूलने में help करेगा इसमें जो digestion होता है वो extracellular और intracellular दोनों होता है और इसकी एक special बहुत ही जादा important और बहुत ही अच्छी property है यह bioluminescence होता है bioluminescence का क्या मतलब है कि यह एक ऐसा organism होता है जो की light को emit करता है आपने जुगनू देखे होंगे अगर देखे हों तो उसमें से light emit होती है तो उसी तरीके से ऐसे यह ऐसा organism है जिसमें light emit होती है इसलिए हम इसकी property को bio luminescence बोलते हैं bio मतलब कोई भी living organism और luminescence मतलब जो light emit करते हैं और यह सिर्फ tino force में ही पाया जाता है यह characteristic और इसके जो sexes होते हैं वो separate नहीं होते हैं इसका मतलब है कि इसमें अलग female और अलग male नहीं मिलेगा और इस तरीकी के organism को हम hermaphrodites बोलते हैं जो reproduction होता है वो sexual means से ही होता है बस और जो fertilization होता है वो external ही होगा और इसमें जो development होता है वो indirect development होगा indirect development का मतलब है कि जो young ones होगा उससे जब adult बनेगा एक तो वो आपस में बिलकुल भी resemble नहीं करेंगे और उनको young one को एक larval stage से होकर गुजरना पड़ेगा adult बनने के लिए तो उसको हम indirect development बोलत इसके एक्जामपल है plurobrachia and tino planum tino planum आपको याद रहेगा क्योंकि tino foraker example tino plana plurobrachia को आप याद करेंगे आप ये जो डाइग्राम देख रहे हैं ये plurobrachia ही है फिर आता है हमारा phylum platy helmets जय को अगर अगर मोनिके तो यह उपर और नीचे दोनों साइट से इनकी और इसी वरे से इस को मेरे सहं absolut यह एंड़े było, भी बोल थैंधे हैं यह एंडोपैरसाइट्स होते हैं जो बॉड़ी के अंदर रहते हैं और दो पैरसाइट्स स供क्षा ऑर सीविंग नहीं होता है, इसमें body cavity नहीं होती है, इसलिए हम इसको a silomate animal बोलेंगे, और इसमें organ level of organization होता है, और इसमें hooks और suckers present होते हैं, जब भी ये parasitic form में है, तो इसमें hooks और suckers मिलेंगे, और ये hooks और suckers सिर्फ platy helmetus के organism में ही मिलेंगे, कुछ ऐसे organism होते हैं, platy helmetus के अंदर जो आते हैं, जो directly body surface से ही absorb कर लेते हैं, nutrient को, इनके अंदर hooks और suckers present होते हैं, suckers का मतलब आप समझ सकते हैं, कि जो hook होता है, कुछ इस तरीके का होता है, hook को आप जहां भी लटकाएंगे, वो लटक जाएगा, और अगर कोई hook कहीं पर लट और उड़ता नहीं है, और hook क्या करता है, suckers का काम करता है, suckers का करने का काम करते हैं, और hook को आपना nutrient बहुत असानी से absorb कर पाते हैं, अगर ये body surface पे लग जाएं, जैसे leech आपने देखा हैं, तो अगर वो body surface पे लग जाती है, तो वो सारा का सारा जो blood होता है, वो सक कर लेत हैं, और इसी तरीके से ये भी nutrients absorb कर लेते हैं, directly from the body surface, इसमें specialized cells होते हैं, जिनका नाम है flame cells, सी जो flame cells होते हैं, ये इनकी special property है, एक special property है कि इसमें hooks and suckers होते हैं, दूसरी special property है कि इसमें flame cells होते हैं, flame cells क्या करते हैं, osmo regulation और excretion में help करते हैं, excretion का मतलब body waste को बहार निकलना, और osmo regulation का मतलब है कि body के अंदर एक balance को बनाए रखना, जितने भी ions या जितने भी salts present होते हैं, osmotic pressure हर चीज़ को regulate करना flame cells का काम होते हैं, इसमें भी sex is separate नहीं होते हैं, इसलिए ये भी hermafrodite होगा, इसमें fertilization internal होगा और development कैसा होगा, larval stage के थ्रू होगा, इसका मतलब हैं कि इसमें जो development है, वो भी कैसा है, indirect development है, इसकी example है plan area, plan area जो होता है, उसमें regeneration capacity होती है, regeneration capacity का मतलब है कि वो अपने body parts को regenerate कर सकता है, अगर अगर उसका कोई body part टूट जाता है, तो वो उस अपने body part को regenerate करके दुबारा से ला सकता है, जैसे हमारे nails जो हैं, अगर वो हम उसे cut क tap warm बोलते हैं और faciola जिसको हम liver fluke बोलते हैं, आप यह diagram देख सकते हैं, यहाँ पर आप इसको अगर cut करेंगे तो दोनों side से बिल्कुल same आपको symmetry मिलेगी और इसलिए हम इसको bilateral symmetry बोलते हैं, यह first आप देख सकते है, tap warm and second है liver fluke, फिर इसके बाद हमारा आता है third जो हमारा आ transfer section क्या होता है कि अगर आप कोई plant है और यह plant इस तरीके का है और आप इसको यहाँ से cut कर दे तो आपको यह round surface जो उसका देखेगा, वो transfer section होता है, अगर आप platty helmetus का transfer section करेंगे तो आपको बिल्कुल flat body दिखेगी, लेकिन ऐसा S के helmetus में नहीं होता, S के helmetus की जो body होती है, circular होती है, जैसे आपने warm देखे होगी, घरों में भी warm मिल जाती है, तो इसी तरीके से उनकी जो body होती है, राउंड होती है, इसी तरीके से इसकी body भी round और circular होगी, इसलिए हम उसे round warm बोलते है, यह free living है, aquatic है, पानी में भी रह सकती है, और terrestrial land पे भी रह सकती है, और यह parasitic प्लांट्स और आनिमल्स दोनों में, round warm के अंदर बहुत ही high level का body organization होता है, जिसको हम organ system level of body organization बोलते हैं, और यह सबसे highest body level of organization है, जो कि आपको एसका हेल मितिस से मिलना शुरू हो जाएगा, इससे पहले प्लाटी हेल मितिस में organ level of body organization था, इसकी symmetry भी कैसी होते है, bilateral symmetrical होते है, इसमें भी three layers होते हैं, triple plastic होते हैं, और आपने देखा था कि जो प्लाटी हाल मितिस थे, वो silomate थे, उसमें silom नहीं था, body cavity नहीं थी, लेकिन यह सीडो silomate होते हैं, इसमें पैचिस की form में मिजोडम प्रेजन्ट होगा, इसमें एक special feature है, वो यह है कि इसमें elementary canal complete होती है, well developed होती है, बहुत अच्छे से elementary canal इसमें दी होती है, और जो की muscular pharynx के साथ developed होती है, यह इसका special feature है, आप इसको याद रखेंगे, यह सर्फ और सर्फ एसके helmetis में ही मिलता है, इसके अलावा, इसमें excretory tubes present होती है, जो की body waste को remove करती है, और body cavity से बाहर निकालती है, जो excretory tubes होत होती है, जिसे body के waste बाहर निकलता है, आप देखते हैं कि यह थोड़ा सा advanced level है, प्लाटी हेलमेथिस से, इसमें काफी कुछ नई चीजें आपको देखने को मिली है, जैसे कि elementary canal well developed है, excretory pores present है, और इसमें जो sexes होते हैं, वो भी separate होते हैं, आप इसमें male और female को अलग देख स कि organism में मिलते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम hermaphrodite बोलते हैं, इसमें जादा तर ऐसा होता है, कि जो females होती है, वो male से जादा लंबी होती है, और fertilization internal ही होता है, और development direct और indirect दोनों हो सकते हैं, direct indirect तो आपको पहले से ही पता है, और direct का मतलब होता है, कि young one और adult resemble करते हैं Ascaris को हम round warm भी बोलते हैं, Vicariria जिसको flaria warm भी बोलते हैं, और Encyclostoma जिसको हम hook warm भी बोलते हैं, ओके तो यह हमारा third phylum complete हो गया, now the fourth phylum जिसको हम Anilida बोलते हैं, देखिए Anilida की अगर हम बात करें तो आप सबसे पहले Anilida का डाइग्राम देखिए, Anilida में यह आप Narasys का डा प्राइग्राम देख सकते हैं, और आप उगर इसमें देखेंगे तो आपको थोड़ा सा अलग कुछ दिखेगा, एक तो यह round है और इसमें कुछ appendages हैं, और यह बहुत ही जादा अच्छे से divide किया हुआ और इसमें यह extra कुछ निकले हुए हैं, इसको हम literal appendages बोलते हैं, ठी यह free living हैं, और कभी कबार यह parasitic organism भी होता है, इसमें भी high level of body level organization है, this is organ system level of body organization, और इसकी symmetry भी कैसी होती है, bilateral होती है, और यह भी triploblastik है, और इसकी special जो feature है, वो है metamerically segmented, this is very important, it is metamerically segmented, and silomate, इसमें silom होता है, आपने देखा, platy helmetus में silom नहीं था, इसके helmetus में silom नहीं था, cedo silom था, और अब यह जो हमारा annelida आया है, इसमें बहुत अच्छा silom given होता है, इसको silomate animals भी बोलते हैं, जिसका जो body surface होता है, आप directly हाप देख सकते हैं, कि बहुत सारे segments में divide है, इसलिए जो भी इसका body structure, segments में divide है, इसलिए हम इसको matamerically segmented बोलते हैं, यह जो segments में divide होने की वरे से, हम इसको matamerically segmented बोलते हैं, और फाइलम का जो name है annelida बोला है, annelida का मतला होता है, इसमें जो annelida है, वो annulus लिया गया है, अनलिया लाटिन वोर्ड है, और annulus का मतला होता है, little rings तो इसमें आप little rings देख सकते हैं, ठीके और यह matamerically segmented है, और इसमें जो इसको मूफ करने में 제न होते हैं जयसे की न्यररिस है और यह पताया थी कि यह बताया था काईंतुं है चोटासट प्रेसेलंगे से लॉइपां पर आपेंडिजिस पार्ट अगर प्रोट्यूड करता है बहार निकलता है लाइक स्मॉल विंग की तरह तो इसको हम एपेटनिजिस बोलते हैं और इसको हम इसमें जो लिटरल एपेटनिजिस प्रेजन्ट है उसको हम पैरा पोडिया बोलेंगे जो कि इनको स्वेमिंग करने में हेल्प करते हैं और यह किसमें प्रेजन्ट होते हैं मोसलिए अग्वाटिक एनलेट में ही प्रेजन्ट होते हैं इसमें धुक्लो स्थैंल डूब जाते हैं उसमें कोई या कोई या कोई आल्टरी जा तुस्कोठ बिएगा इसको जाना होगा बैवं कि तुब्स बीजाएगा इसको क्लो सर्कूलेट्री सिस्टम बोलते हैं इसमें ट्यू आरेक्ट ली बलड जो है वो सेस नहीं भीगोएगा इसमें ट्यूप्स कि तुो जाएगा फिर इसमें नेफरीडिया प्रेजेंट होता है नैफरीडिया जो है जैसे कि हमने पढ़ा था कि flame cells होते हैं किसमें flame cells होते हैं? platy petroleum samples में flame cells होते हैं जो उसको किसमें help करते हैं? platyothes presidential में flame cells होते हैं वो उसको osmo regulation और excretion में help करते हुआ इसी तरीके से जो हमारा analyte है इसमेí special cells present होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं नेफरीडिया भी ओस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रेशन में help करते हैं और इसमें neural system present होता है neural system एक बहुत ही बड़ा important point है इसका neural system, neural system is something related to brain, something related to nerves तो इसमें एक neural system present होता है जिसमें paired ganglia present होते हैं, ganglia special type of cells आप मान सकते हैं जो कि lateral nerve से connect होते हैं और double ventral nerve cord से connect होते हैं यह तीनों चीज़े connected होते हैं सबसे पहली बात इसमें neural system present होता है neural system का क्या मतलब है neural system का मतलब है कि उसमें paired ganglia present होंगे paired ganglia मतलब एक special type के cells आप मान सकते हैं इसको और जो कि यह neural system होगा यह lateral nerve से connected होगा connected by a lateral nerve to double ventral nerve cord neural system जो होगा वो double ventral nerve cord से connect होगा और यह दोनों किस चीज़ के थुरू connect होंगे यह दोनों connect होंगे lateral nerves के थुरू और जैसे नारेस जो है aquatic form में present होता है यह dices होता है dices का मतलब हम already पर चुके हैं कि इसमें male और female जो organism होंगे वो अलग अलग होंगे लेकिन इसमें earthworm भी आता है और leaches भी आती है जो earthworm और leaches होता है यह exceptional है यह monotious होते है monotious का मतलब है hermaphrodite इसमें male और female अलग नहीं होता है इसमें जो reproduction होता है वो sexual होता है इसका example आप यहां पर देख सकते है नारेस जिसमें हमने अभी यह देखा था इस नारेस जिस इस फैरेटीमा अर्थवर्म को अर्थवर्म का जो scientific name है इस फैरेटीमा और blood sucking leach जिसको हम hero dn area बोलते हैं hero dn area किसको बोला जाता है लीच को बोला जाता है तो हमने हाँ पर आज इतने हमने फैलम complete कर लिये हैं इसकी जो most important point है यह short notes में मैं आपको एक बार दिखा देती हूं जिसमें आपको बिल्कुछ short में सबसे most important points आपको पता चल जाएंगे तेकि short notes में सबसे पहला हमने जो पढ़ाता टीनो फैलम पढ़ाता है उसमें सबसे important जो चीजे हैं वह यहीं है at least कुछ नहीं तो यह तो वी हाव तू हाव दीस थिंग्स इनार फिंगर टिप्स यह तो याद हो नहीं है चाहिए टीनो फोरा मींस sea walnut and calm jellies exclusively कहां मिलते हैं marine animals होते हैं radially symmetrical होते हैं tissue level of organization होता है extra cellular और intracellular digestion होता है एक्स्टरनल रोज होती है स्रिलीटेट कॉम्पलेट्स की फॉर लोकुमोशन bioluminescence special property होती है हर्म फ्रोडाइट होते हैं sexual reproduction होता है external fertilization होता है और indirect development होता है आप एक चीज़ देखेंगे इसमें कितना repeat होती है चीज़े आप हर फाइलम में कुछ चीज़े एक्स्टराज जरूर पढ़ रहे हैं लेकिन कुछ चीज़े तो आपको बिल्कुल ऐसे tips पर याद जाने चाहिए कि आपको हर किसी में development बताना है fertilization बताना है reproduction बताना है digestion बताना है germ layer बतानी है level of organization बताना है symmetry बतानी है और marine animal है aquatic animal है यह बताना है और अगर उसका कोई special name है special cells present है यह बताना है तो almost कितनी चीज़े हो गई जो आप आँग बंद करके भी लिख सकते हो exam में अगर आ जाती है तो तो 123456789 10 at least 10 lines तो आपके बास है ही है लिखनी के लिए हर organism के बारे में आपको यह 10 चीज़े तो पता होनी ही चाहिए और के फाइलम के बारे में फिर आता है प्लाटी हल्मेटर्स इसको special क्या है इसमें फ्लाटफॉर्म होते हैं आगे पीछे ट्रॉस वेंट्री फ्लाटन बॉडी होती है एंडो पारसाइट होते हैं अनिमस के अंदर रहते हैं सिमेट्री कैसी यह बाइलेटरल है जर्म लेयर चीजी होती हैं जैसे होकसं सकर्स प्रेजेंट होते हैं इसमें फ्लैम सेल्स होते हैं जो और एक्स्क्रीशन में हेल्प करते हैं इसके अलावा यह भी हर्मफ्रॉडाइट होते हैं फैटलाइजेशन इंटर्नल होता है और इंटर्नल होने के बाद इसमें जो डवलाप्में और टेरिस्टिल दोनों हो सकते हैं सिमिट्री बाइलेटरल होगी ट्रिपलोब्लास्टिक होंगे सीडोसिलोमेट होंगे और एलिमेंटरी कनाल कंप्लीट होगी क्योंकि उसके इंदर मस्किलर फारेक्स प्रेजेंट होगा और रिमूव करेंगे वेस्ट को इसके इसके उलावा ऑनलीट के बात करें तो इकवाटिक और टेर्स्टिल दोनों हो 사कते हैं और Nicokol hadua आपको और सबसे बढ़ा हाई लेवल उफ और पर सरकुलर मसल्स प्रिजेंट होती है जिसके वरे से लोकोमुशिन हो पाता है Hildul पाते हैं यह Close Circulatory System होता है Narisus का Example है जो कि Dishes होता है Dishes मतलब male-alag female-alag होगा और जो Aquatic Analate होते हैं उसमें lateral appendages present होते हैं जिसको हम parapodia बोलते हैं जिसकी वेर जिए swim कर पाते हैं इसमें Neferidia होता है जो कि Osmo Regulation Excretion में हेलप करता है नेफरीडिया, special cells present होते हैं इसके अंदर और इसके अंदर सबसे important यह नूर्ल सिस्टम प्रेजन उता है नूर्ल सिस्टम किस फॉर्म में प्रेजंट होगा पेंट गालिया special cells होते हैं उनके फॉर्म में प्रेजंटू होगा जो की lateral nerves के फ्रूक किसको connect करेगा double को connect करता है neural system से production sexual होता है इसमें अर्थ वाम होता है जिसको फारती मस्क सांटिफिक नेम है लीच इसको हिरोडिनेरिया बोलते हैं और यह हर्माफुरोडाइट होते हैं यह इसमें exceptional होते हैं लेकिन यह दोनों हर्माफ्रोडाइट होते हैं या फिर मोनुशियस होते हैं एक ही बात है तो हमने अपने इन फालम को complete कर लिया है आई होप आपको यह फालम समझ में आए होंगे और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और मेरे चानल पर की बेल बटन को जुरू प्रेस कीजिएगा जिससे की हम अगली वीडियो में मिल सकें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में आगे के टॉपिक्स के साथ और थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो